प्रस्क्राइब करें दर स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बैल आइकन को जरूर दबाएं नमस्कार दोस्तों गुड मॉर्निंग आपका अपने परिवार्दा स्पीड स्टडी पर स्वागत है और हम लोग जो है जैसा कि आप कल देखे होंगे कल मैंने नोटिफिकेशन भी दी थी तो आज हमारी पहली क्लास है आप स्टार्टिंग में भी देखे होंगे थमनेल में भी लिखा हुआ है तो दोस्तों आज से हम लोग एक ऐसी क्लास स्टार्ट करने चल रहे हैं जो कि टार्गेट जो हमारा है 30 से 32 दिन का है दोस्तों और इसमें आपको जो है प्रैक्टिस सेट करवाए ही जाएंगे और साथ में जो टॉपिक ज्यादा इंपोर्टेंट रहेगा उसको पूरा पिस्तार में बताया जाएगा जैसा कि चुकि अब आपको पता होगा एक बार मैं पूरा स्ट्रेटजी फिर से बता देता हूं देख दोस्तों चार सेक्षन आपके पास रहते हैं और इंगलीज जो कि आपका 20 कुष्चन है मैध और साइंस मिला करके 25-25 कुष्चन यानिक 50 कुष्चन है दोस्तों वहीं रागा के 30 कुष्चन है यह आपका टॉपिक है मतलब की स्लेबस है तो दोस्तों हमारे जो क्लास चलेग जैसे इंगलीज हो गया मैध हो गई साइंस हो गई यह तीन क्लास आपकी इसका टाइमिंग जो है आपका सुबह रहेगा सुबह जो की साइन जैसे चल रहा है 10 बजे और रागा की क्लास जो रहेगी वो प्रति दिन चलेगी साम को जी हां दोस्तों यह आपको चलेगी साम को आठ बजे जी हां साम को आठ बजे रागा कि चलेगी और रागा की क्लास चार दिन चलेगी तीन दिन नहीं चलेगी और जो तीन दिन नहीं चलेगी इस तीन दिन आपको इस टाइम में साइंस करवाया जाएगा जो तीन दिन नहीं चलेगी वो तीन दिन आपको science करवाय जाएगा और तब तक मैत और English जो है शुबह चलाई जाएगी सुबह 10 बजए इसी टाइम तो सुबह 10 बजए आपको math और English मिलेगी और रागा की जो question है वो आपको साम को मिलेंगे और साम को ही आपको साइंस भी कराई जाएगी तो दोस्तों चुकि हम लोग प्रैक्टिस करेंगे और पूरा प्रैक्टिस एक साथ करेंगे अर्थात जब इंग्लिस करेंगे तो उसमें केवल मैद करेंगे जब साइंस करेंगे तो उसमें केवल साइंस करेंगे और जब रागा के कुश्चन साल करेंगे तो उसमें केवल रागा के करेंगे और दोस्तों जो Sunday special रहेगा आपका अर्थात प्रतेक रभीवार प्रतेक रभीवार आपको English के passage करवाए जाएंगे चुकि देखें जो English का स्लेबस है जब हम English पढ़ें मतलब English की पहले क्रास इस दिन रहेगी उस दिन मैं इसकी strategy बताऊंगा कि क्या question कहां से बनता है चुकि आज आप देख रहे होंगी आज जो topic हम लोग स्टार्ट करने चल रहे हैं तो चलिए हम मैत पे एक बार बता देते हैं आपको यह तो था आपके exam में क्या-क्या आना है वो हमने बताए मैत का देखिए चुकि मैंने पूरा analysis किया दोस्तों जो जो भी chapter 14 important है वो सारे question जो है जितने भी question पूछे गए थे मैंने सब का analysis किया मैत में हमको पढ़ना क्या है एक बार मैं आपको बता रहीता हूं दोस्तों मैत का जो हमारा topic है उसमें देखिए सबसे important topic जो है वो है आपका limit जी हां दोस्तों सबसे important और सबसे ज्यादा प्रस्न पूछा जाता है लिमेट से उसके बाद फिर आपका आउकलन रहता है दोस् कि उसके बाद दोस्तों समा कलन के अनुप्रियोग करवाएंगे तो प्रेक्टिस ही जो कुष्चन पिछली बात पूछे गए है प्रीबियस यर में वही सारे कुष्चन आपके करवाए जाएंगे यह मैं topic बता दे रहूं कि अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो चुकि मे प्रेक्टिस करेंगे दोस्तों और जो पूरा पढ़ना चाहें वहां से पढ़ सकता है उसके बाद दोस्तों अगला चेप्टर जो है वो है आपका स्रेडी अगला चेप्टर जो है वो है निर्दे सांक ज्यामीद उसके बाद अगला चेप्टर जो है वो है संक प्रिक्षेद अगला चेप्टर जो है वो है आपका प्राइक्ता अगला चेप्टर त्रिकोण वि और अगला चेप्टर है दुईघार समीकराना यह आपका में चेप्टर है दोस्तों देखिए चुकि होता क्या है यक्स और वाई ग्रूप में अगर आप यक्स ग्रूप से डाले हैं तो जो आपका नंबर इंक्रीज में डर्था जो मेरिट बनती है कटाफ जो आती है वो कट कटाफ इसी मैथ और साइंस की वज़ा से आती है मैथ और साइंस अगर आप अच्छा कर लेते हैं तो आप कटाफ की रैंक पर पहुच जाएंगे दोस्तों उसी तरह रागा वाले में वाई ग्रूप वाले में अगर आप रागा के कुश्चन अगर अच्छे कर लेते हैं त तरफात वाई ग्रूप के लिए रागा मजबूत होना चाहिए और यक्स ग्रूप के लिए मैथ और साइन्स मजबूत होनी चाहिए तो दोस्तों वही हमारा टार्गेट रहेगा ये इतना चेप्टर तो आपको अच्छे से आना चाहिए अगर इसमें से कोई भी कि अगर आप लोग का इंट्रेस्ट रहेगा तो वो चिप्टर आपको संडे स्पिसर में करवा दिया जाएगा दोस्तों तो यह तो था हम लोगों की स्टेट जी और आज जो है इसका आप स्क्रीन साट ले लिजिए तो आज फर्स्ट क्लास है तो आज हम पहला सेट डिसकस कर करवे दोस्तों और आपकी स्क्रीन पर कुषट्ट लगा दिया गया दोस्तों आपकी स्क्रीन पर क्स्ट लगा दिया गया है क्या कहनँ रहा है देखियगा कुश्चन नंबर 26 अब आप सोच रहा होंगे सवर्जी डारीक 26 तो चुकि बेटा देखिए जो मैसके कुश्चन सीटियां आते हैं वह ł rezor साइस के हैं अल्ब लेिक पाचीस वैस के Ugh 20 साइन्स रहते एं उसके बाद रहते वह आपके प्लस अंडरूड 6 प्लस डाट डाट इंफाइनेंट किसी को कहीं भी समस्या हो तो बताईए जो भी बच्चा इसको सॉल्व कर सकता हो तो सॉल्व करके अंसर दीजिए और जो नहीं कर पाएगा उसको तो मैं बताऊंगा ही तो दोस्तों आप देख रहे हैं दो चार आप्सन ह अंडरूड 6 तो इसमें क्या करिया एक गिंती लिख दीजिए और लिखने के बाद फिर से आप क्या लिख दीजिए टैन ठीटा क्योंकि देखिए टैन ठीटा का मान ही है क्या है टैन ठीटा का मान यहीं है अंडरूड 6 प्लस अंडरूड 6 प्लस अंडरूड 6 यही टैन ठी वर्ग करने पर तो जब दोलों पक््षों का वर्ग करेंगे यह हो जाएगा 10 square theta और एक चीज सुनिएगा जब भी हम किसी अंडर root की चीज को वर्ग करते हैं जैसे कहीं अगर under root 2 लिखा है ऊंडर root 2 का जब वर्ग करेंगे तो under प्लस चेटा अर्थात यहां पर हो जाएगा 6 प्लस 10 थीटा अब दोस्तो देखिए 10 स्क्वाइल थीटा है 10 स्क्वाइल थीटा प्लस 10 ठीटा इधर आएगा तो माइनेस 10 ठीटा और प्लस 6 इधर आएगा तो माइनेस 6 बराबर 0 अब हम देख रहे हैं 6 का मतलब क्या हुआ 6 का मतलब हुआ 3 इंटू 2 बराबर 6 और 3 में से 2 घटा दीजिए एक ये गुडनखंड हो जाएगा अर्थात 10 स्क्वाइर ठीटा माइनेस 3 माइनेस 2 10 ठीटा माइनेस 6 बराबर 0 देखिए दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे सर जी तनम इस्ताल से बताएगे तब तो टाइम बहुत लग जाएगा तो दोस्तों अभी आप समझ रहे हैं जब आप समझ लेंगे तो इसमें सौट करना सीख जाएगे अर्थात अगर मैं डारेक्ट एंसर बताऊ इसका तो चुकि देख रहे हैं 3 दू निच्छे 3 और 2 का गुड़न खंड बन रहा है अर्थात 10 ठीटा का मान 3 आ जाएगा लेकिन मैं इसको सॉल्व करके दिखा रहा हूं तो इसलिए सॉल्व करेंगे तो टाइम लगेगा लेकिन जब आप प्रैक्टिस करेंगा थात इसको जब दो तीन सेट चार सेट पांच सेट में करा दूँगा तो इसके बाद फिर टाइम आपको ऐसा लगेगा कि हाँ जल्दी जल्दी सॉल्व हो रहा है अभी तो मैं समझाने में टाइम मतलब कुछ बतीद कर रहा हूं लेकिन फिर समझाना कम रहेगा क्योंकि आप जैसे दस सेट अगर हम लोग पहुँच जाएंगे तो इसके बाद फिर क्यों स्पीड बनाना रहेगा हमको तो पहले आप समझिए फिर स्पीड बनाए तो देखें टाइन स्कॉयर ठीटा माइन ठीटा टाइन ठीटा सामिल कर अगर जगा प्लस टू टाइन ठीटा माइन शिक्स बराबर जीरो दोस्तो इसमें इसमें कामन ले लेंगे इसमें इसमें कामन ले लेंगे तो जब इसमें कामन लेंगे तो टाइन ठीटा कामन हो जाएगा आपका और यह हो जाएगा टाइन ठीटा माइन ठीटा माइन ठीट 10 theta minus 3 बराबर 0 दोस्तों जो भी Interbiology से पढ़ा होगा उसके लिए भी मैत आसाम लगेगी आज से यह हो जाएगा 10 theta minus 3 एक ब्रेकट में और एक ब्रेकट में हो जाएगा आपका 10 theta plus 2 बराबर 0 देख रहें 10 theta minus 3 बराबर 0 एक बार हो जाएगा तो 10 theta का मान आजाएगा 3 और एक बार हो जाएगा 10 theta बराबर minus 2 तो minus वाला हम लेंगे नहीं यही plus वाला हम ले लेंगे 10 theta बराबर 3 तो अब चुक्कि मान किसका निकालना है कह रहा है तो sec square theta का मान ग्याद कीजिए जी हंदुस्तों sec square theta का मान हमको निकालना है और sec square theta का फार्मूला होता है sec square theta बराबर 1 plus 10 square theta फार्मूला आप लोग लिख लिजेगा जो भी फार्मूला आएगा मैं ऐसे लिख दूँगा उसको आप लोग एक capital ले लिजे दो रूपय वाली उसमें आप लोग केवल फार्मूला लिखेगा ताकि जब आप एक्जाम में जाएं तो वो फार्मूला पूरा देख के जाएं sec theta बराबर 1 plus 10 square theta दोस्तों यह आपका फार्मूला है तो वही हमने लिखा है बराबर है बराबर 1 plus 10 square theta तो 10 theta का मान 3 है square लगा है square अर्थात 1 plus 3 3 का 9 यानि कि जो आपका answer आजाएगा दोस्तों answer हो जाएगा 10 यही आजाएगा हमारा answer तो जो option number 2 है यह आपका सही option है कहीं भी समस्या हो तो बताइए इस प्रस्ण में कहीं भी समस्या हो तो बताइए दोस्तों हमने कुछ किया नहीं 6 था 6 लिखा उसके बाद फिर इसकी जहाँ पर 10 theta लिख दिया 10 theta लिखने के बाद दोनों पक्षों का वर्ग कर दिया वर्ग करने के बाद केवल गुडनखंड कर दिया है आप लोग इसका screen sort ले लीजिए तब फिर मैं मिटाओं अगला कुशन देखेगा दोस्तों अगला कुशन आपकी screen पर दिख रहा हो दोस्तों अगला कुशन क्या कह रहा है सुनिए गा त्रिभूज ए बी-सी में सुनिए गा त्रिभूज ABC में A बराबर 5 C बराबर 2 अंडरूल 2 और B बराबर 45 तो B बराबर 5 यही है दोस्तों अब यही चीज़ हमको निकालनी है एक फार्मूला है दोस्तों वो क्या है सुनिएगा Cos B बराबर यहाँ पर क्या लिखा आपने B लिखा बचा क्या आपके पास A और C तो Cos B बराबर A स्कुार प्लस C स्कुार माइनिस B स्कुार बटे अब यहाँ पर देखिए होता क्या है कि जो चीज़ आप लिखे रहेंगे दोस्तों जो चीज़ आप लिखे रहेंगे अगर यहाँ B लिखे रहेंगे तो इसमें हम B घटाएंगे अगर यहाँ A लिखे रहेंगे तो इसमें हम A घटाएंगे जो चीज़ यहाँ रहेगा वही चीज़ हम यहाँ घटाते हैं दोस्तों तो चुक्कि यहाँ B थात इसलिए B घटाया और बटे में 2AC अर्थात अगर यहाँ पे होता कास A तो यहाँ A है ना हमारी बास बचा क्या B और C बचा अर्थात B स्क्वाइर प्लस C स्क्वाइर माइनिस A स्क्वाइर और बटे 2BC उसी तरह अगर हम यहाँ पे कास B कास C कर दें तो C करेंगे तब देखिए A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर माइनिस C स्क्वाइर बटे 2AB यह फार्मूला है दोस्तों इसको आप लोग लिख लीजिएगा मैंने कहा कि फार्मूले की एक नोट्स बनाईएगा उसमें केवाल आप फार्मूला लिखिएगा तो देखिए यहाँ पर क्या है हमको B बराबर 45 अंस दिया है हो सकता है जो आपके में कुश्यन आए उसमें इसे A या C कमान दिया रहे है तो वो चीज है तो दोस्तों हमको पता है क्या पता है कि कास B बराबर क्या होता है देखिए वहाँ पे कास B बराबर A square plus C square minus B square बटे 2AC तो A कमान है 5 और 5 कवर्ग करेंगे 25 प्लस C square यानिकी 2 अंडर रूप 2 तो 2 कवर्ग करेंगे तो 4 और 4 इं निकालना है इसको उतार लीजिए बटे 2 इंटू A और इंटू C कास है कास B और B कमान है 45 तो कास 45 तो कमान आ गया यह अब यहाँ पी देखिए दोस्तों कास 45 तो कमान क्या होता है 1 अपान रूप 2 बराबर 25 और 8 आठ पान 13 यानिकि 33 minus B square बटे 2 पंचे 10 दूना 20 अंडर दोस्तों 33 minus B square बराबर कितना हो जाएगा 20 के हो जाएगा और यहां से जब हम 20 square कमान निकालेंगे दोस्तों तो यह हो जाएगा 33 minus 20 तो B square बराबर क्या हो जाएगा बताईए आप लोग B square कमान हो जाएगा 13 और हमको पूछा है B कमान तो B कमान हो जाएगा दोस्तों अंडर रूर 13 और यही आजाएगा हमारा क्या यही आजाएगा answer तो जो आपका answer होगा वो हो जाएगा answer number 1 answer number 1 कहीं भी समस्या हो तो आप लोग कमेंट करिएगे दोस्तों बताईएगा और सूत्र लिखते चलिएगा अगला question देखिए दोस्तों दिखा हुआ है क्या कह रहा है कह रहा है sign sign to 10 inverse 5 बटे 8 अगला question यही है दोस्तों अब हमको निकालना क्या है इसी को हल करना है कह रहा है इतने का मान है जी हां दोस्तों इतने का मान है तो सबसे पहले तो आपको 10 inverse का फार्मूला पता होना चाहिए दोस्तों तो देखिए अगर कहीं पर अगर कहीं पर sign sign inverse x बराबर 2x अपान 1 प्लस x स्क्वाइब या फिर 10 inverse x बराबर sign inverse 2x अपान 1 प्लस x स्क्वाइब जी हां दोस्तों यह है आपका फार्मूला 10 inverse x बराबर sign inverse 2x बराबर 1 प्लस x स्क्वाइब यह फार्मूला है अपका अब हमको पता है कि क्या पता है sign है sign लिख लीजिए ठीक अब यहाँ पर 2 tan inverse है यहाँ पर देखिए 2 tan inverse x x की जहाँ पर क्या लिखा है x की जहाँ पर लिखा है 5 बटे 8 जी हाँ दोस्तों x की जहाँ पर लिखा है 5 बटे 8 तो जहाँ जहाँ यक्स है वहाँ वहाँ आप 5 बटे 8 लिख देंगे अर्थात यह हो जाएगा sign और bracket के अंदर इसकी जहाँ पर क्या हो जाएगा sign inverse 2 यक्स और बटे 1 प्लस यक्स स्क्वाइर और यक्स कमान है 5 बटे 8 का whole स्क्वाइर अर्थात sign स sign कर जाएगा आपका 2 इकन्नम 2 दो चोक आठ यानि कि 5 बटे 4 बटे 1 प्लस पच्चम 25 बटे 8 ठाईं 64 या फिर 5 बटे 4 बटे 64 इकन्नम 64 और प्लस 25 दोस्तों बटे 64 है 64 अब देखिए ये 64 उपर चला जाएगा ये दोनों बीच में हो जाएगे अर्थात ये हो जाएगा 5 इन्टू 64 बटे इसको जोडेंगे तो 5 चार कितना हो जाएगा 9 6 2 8 89 और इन्टू 4 तो देखिए 4 इकन्नम 4 चार चार चन्ट चोविस ठीक 16 16 इन्टू 5 करेंगे तो 16 पंचे क्या हो जाएगा बताईए 16 पंचे 80 और बटे 89 जी हाँ दोस्तों यही आजाएगा आपका क्या यही आजाएगा दोस्तों अब देखिए 80 बटे अब इसमें देखिए 4 आपसन दिया गया है और 4 आपसन लिखा है इन में से कोई नहीं तो यही हमारा सही हो जाएगा इन में से कोई नहीं दोस्तों अगर मजा आ रही हो तो लाइक करिएगा सेर करिएगा दोस्तों सेर करिएगा यह आपका करता भी है और comment करके बताईएगा कि समझ में आ रहा है कि नहीं और जो अगर कुछ improvement चाहते हों तो इसको भी बताईएगा अगला question देखें दोस्तों अगला question क्या लिखा है कह रहा है ए बराबर आपकी screen पर है अगला question ए बराबर one four two फिर two minus one four लेम्डा साथ और माइनिस चे कह रहा है दोस्तों कि ए इनवर्स ए इनवर्स अस्तित्त में नहीं है जी है दोस्तों कह रहा है प्रस्ट में प्रस्ट में कह रहा है कि ए इनवर्स ए इनवर्स अस्तित्त में नहीं है दोस्तों ए इनवर्स अस्तित्त में कब नहीं रहता जब आपका mod A का मान 0 आ जाए जब आपका mod A का मान 0 आ जाए तब आपका A inverse अस्तित्व में नहीं रहता तो इसमें यहीं कह रहा है कि अस्तित्व में नहीं है तो lambda का मान क्या होगा इसका मतलब की इसका mod A निकालेंगे तो यह बराबर होगा 0 के तो चलिए दोस्तों इसका माड ए निकालते हैं तो जब आप माड ए निकालेंगे तो क्या हो जाएगा भाई एक और ये रो और कालम खतम हो जाएगा तो ये और ये खतम हो जाएगा तो एक इंटू 6 करेंगे तो 6 हो जाएगा माइनिस 4 सते 28 उसके बाद डोस्तों बीच वाला जब दो लिखेंगे ती ये और ये खतम हो जाएगा था चार चांग 24 तो माइनगर 24 और माइनस इसका इसका गोड़ा करेंगे तो 2 सथ 14 फिर अगला लेंडा फिर आप lambda वाला लेंगे तो ये और ये खतम कर देंगे 4 चोग 16 और minus 2 ही करना 2 तो plus 2 हो जाएगा दोस्तों आद देखिए माड A तो माड A बराबर 0 लिखा हुआ है 0 बराबर 6 minus 28 तो 22, 28 होता है 22 हो जाएगा दोस्तों minus 2, 24 और 14 24, 28, 28, 10, 38 तो minus 38 प्लस लेंड़ा और 16 प्लस दो तो 17, 18 हो जाएगा दोस्तों अब देखिए 0 है 0 बराबर है बराबर minus 22 है 22, minus minus प्लस और 38 दूना, 32, 60, 82, 16 यानि कि 76 और प्लस 18 लेंड़ा अब इसको घटा देंगे दोस्तों तो 22, 4, 4 हो जाएगा और उसके बाद फिर प्लस अठारा लेंड़ा ये बराबर हो जाएगा 0 के तो 18 लेंड़ा बराबर हो जाएगा minus 44 के यहां से लेंड़ा बराबर निकालेंगे minus 44 बटे 18 किसे को कहीं समस्या हो दोस्तों तो बताइए आगे देखिए इसको जब solve करेंगे कि दोस्तों इसके आगे जब solve करेंगे कहीं भी समस्या होत बताइए आप लोग screenshot इसका ले लीजिए minus 18 बराबर रुख जाएगा यहां 44 नहीं 54 होगा कि तो अठारा अठारा दोनी 36 अठारा तरी 54 यानि कि लेंड़ा बराबर minus 3 यहीं आ जाएगा आपका आइस्वर दोस्तों लेंड़ा बराबर minus 3 यहीं आ जाएगा आइस्वर दोस्तों तो आज कुछ नेटवर की प्राबलम आ रहे है यह दोस्तों आज first देज़ा तो हो सकता है कि थोड़ा मैं पहले छोड़ना पढ़ा रहा है हमको बंद करनी पड़ रही क्लास लेकिन दोस्तों साम को इसको आपको जो है मैं पूरा करा दूंगा कल करा दूंगा आगे से मतलब की सारी जो है पूरी चलेगी चुकि यहां पर नेटवर्क की समस्य रहती है इसलिए जो है बीच-बीच में प्रॉब्लम हो जाती है तो आप लोग जो है इसको देखिएगा सौल करिएगा इस्टेटजी मैंने पूरी बता दी है और वहां पर प्लेलिस्ट में जब आप जाएंगे तो उसमें मैथ क्लास 12 लिखा हुआ है तो वहां का कुछ मैथ आप लोग पढ़ लिजिए जैसे आउकलन करवाया गया है तो आउकलन करते रहे लाइक करते रहे नमस्कार धन्यवाद